Bolta Rajasthan के इस विशेष बुलेटिन में आपका स्वागत है फ्रेंड्स। पिछले दिनों राजस्थान और हरियाणा के मेवात क्षेत्र की विजिट पर थे और इस दौरान हरियाणा के नूह में प्रसिद्ध यासीन मेव डिग्री कॉलेज की विजिट की। बहुत ही बड़े कैंपस में और बहुत ही शानदार ढंग से ये कॉलेज का भवन तामीर किया गया है। ये देख सकते हैं आप, बहुत बड़ा कैंपस है और इसी कैंपस में सीनियर सेकेंडरी स्कूल भी है। ये कॉलेज करीब 101 साल पुराना है और 1923 में इस कॉलेज की स्थापना की गई थी। हालांकि उस ज़माने में इसको ब्रेन मेव मिडिल स्कूल कहा जाता था और बाद में ये कॉलेज में क्रमोन्नत हुआ। तो पिछले दिनों हमारी यहाँ विजिट हुई। इसकी स्थापना में यासीन मेव यासीन मेव डिग्री कॉलेज, देखो साइन बोर्ड आप देख सकते हैं, इस्टाब्लिश इन उन्नीस सौ तेईस, नाइनटीन ट्वेंटी थ्री। ये नूह, जिला नूह और मेवात क्षेत्र में ये कॉलेज स्थापित है। बाबा ये कौम, जिस कौम के नाम से जिनको जानते हैं, और मेव कौम को गांधी जी का सहयोग लेकर पलायन से जिस शख्सियत ने रोका, ऐसे यासीन मेव के नाम से ये कॉलेज है। यासीन मेव जिनके साहबजादे चौधरी तैयब हुसैन राजस्थान, पंजाब और हरियाणा तीन राज्यों में विधायक और मंत्री रहे। हिंदुस्तान में ये अकेले ऐसे शख्स हैं जिनको तीन राज्यों की सरकार में बतौर मंत्री काम करने का सौभाग्य मिला। तो ये अपने आप में एक रिकॉर्ड है और इस रिकॉर्ड को कौन बनेगा करोड़पति में भी ये सवाल पूछा गया था कि वो कौन सी शख्सियत थी जिनको तीन सरकारों में बतौर मंत्री काम करने का सौभाग्य मिला। यहाँ इसी कॉलेज के परिसर में ही यासीन मेव और उनकी धर्मपत्नी जुम्मी बेगम, उनके साहबजादे चौधरी तैयब हुसैन जो तीन राज्यों में मंत्री रहे, और जमीला बेगम जो तैयब हुसैन की घरवाली थी, धर्मपत्नी थी, उनकी यहाँ कब्र है जहाँ पर हमने भी खिराज अकीदत पेश की, दुआई मगफिरत की। हर साल यहाँ यासीन तैयब दिवस भी मनाया जाता है। एक नंबर पर जुम्मी बेगम की कब्र और ये है चौधरी मोहम्मद यासीन खां, यासीन खां की कब्र, और ये चौधरी तैयब हुसैन की कब्र हरी घास वाली, और ये नई जो कब्र बनी हुई है ये है जमीला बेगम जो चौधरी तैयब हुसैन की धर्मपत्नी और पूर्व मंत्री राजस्थान सरकार जाहिदा खान, उनकी वालिदा जो जमीला बेगम थी उनकी कब्र है। तो आइए कॉलेज परिसर का आपको भ्रमण करवाते हैं, आप बने रहिए हमारे साथ।
कॉलेज को लेकर।
नूह मेवात का करीब 101 साल पुराना ये बहुत ही कदीम कॉलेज है और यहाँ आज हमारी विजिट हुई है।
यासीन
यासीन मेव डिग्री कॉलेज Y M D college के नाम से जानते हैं और ये उसका मेन परिसर है। परिसर में परिसर में ही यहाँ पास में मस्जिद है, स्कूल है और हॉस्टल है, स्टाफ के क्वार्टर्स वगैरह हैं और हमारे साथ इस कॉलेज के प्रतिनिधि
अलीम भाई है।
अलीम भाई हैं, सलम्बा नूह से अंजुम भाई हैं, नौशाद खान जी हैं, सीकर से आए हैं, जावेद साहब लेक्चरार हैं आकेड़ा से और सलम्बा से ही रज़ा मोहम्मद साहब हैं, ये इलियास भाई हैं। तो पूरी टीम यहाँ लगी हुई है, देखते हैं क्या रिजल्ट रहता है।
इस कॉलेज को इस कॉलेज इस कॉलेज को लगभग लगभग सौ साल पूरे हो गए।
जी जी।
और ये जब इसकी नींव रखी गई थी, ये हाई स्कूल था तो उसके बाद इसको डिग्री कॉलेज बाद में डेवलप किया।
हम्म हम्म।
अलवर और दिल्ली के बीच में कोई इंस्टीट्यूट नहीं था पढ़ने का। अब तो बहुत सारे हो गए, उस टाइम नहीं था जब इसका रखा गया था।
जी।
तो ये बहुत ऐतिहासिक बिल्डिंग है, बहुत ऐतिहासिक कॉलेज है।
जी। Thank you.
इसने बहुत हमें पढ़ने, एजुकेशन, हमारे जो पुराने लोग हैं वो यहीं से एजुकेशन होके नौकरियों में लगे हैं। इसका बहुत ही योगदान रहा है इस कॉलेज का हमारे जीवन। यादें जुड़ी हुई हैं सर इससे, हम खुद इससे पढ़े हैं।
रजा भाई, यासीन मेव ये नाम कैसे है कॉलेज का?
यासीन में इसका कॉलेज का नेम इसलिए है, चौधरी यासीन जी यहाँ से हमारे यहाँ चौधरी हुए हैं और वो लीडर भी हुए हैं, वो कौम के चौधरी हुए हैं बारह बानपाल के।
क्या तारुफ है मतलब उनका अभी उनके?
उन्हीं का उन वो 1935 में यहाँ एमएलसी बन गए थे पंजाब से।
हाँ। हम्म।
तो उन्हीं के और ब्रेन जो यहाँ कमीशन थे डीसी साहब और यासीन साहब की मेहनत से ही इस कॉलेज की नींव, हाई कॉलेज स्कूल की नींव रखी गई थी। इस उसके बाद डिग्री कॉलेज जब बना तो यासीन का नाम इसको देखे यासीन मेव डिग्री कॉलेज रखा गया।
यासीन साहब के परिजन हैं अभी भी एक्टिव पॉलिटिक्स में या समाज सेवा में, क्या है स्थिति?
यासीन जी के कॉलेज परिवार है, उनके बेटा था तैयब हुसैन जी, वो मिनिस्टर हैं हरियाणा में भी, पंजाब में भी और राजस्थान में भी। और अब उनकी बेटी अभी जो है मिनिस्टर थी जाहिदा जी कामा से। और यहाँ चौधरी जाकिर हुसैन पिछली बार विधायक थे, इस बार नहीं है, वो अब वक्फ बोर्ड के प्रशासक हैं, वो एक्टिव राजनीति में अभी सक्रिय हैं। और इस कॉलेज के जो बॉडी है, न्यू बोर्डिंग, उसके वो मेंबर हैं और वो उसे चला रहे हैं।
गवर्नमेंट द्वारा एडेड है ये कॉलेज वैसे?
हाँ, एड मिलता है।
हम्म हम्म।
एक फजल हुसैन आपको भी सौंप रखा है इसी का इसी का बेटा तैयब हुसैन का जाकिर
तो तिजारे से फजल हुसैन।
हम्म हम्म, हम्म।
हुसैन का भाई फजल हुसैन।
जी। चौधरी यासीन खां मेव और चौधरी तैयब हुसैन की राजनीतिक विरासत को उनके बच्चों ने बखूबी आगे बढ़ाया है। चौधरी तैयब हुसैन की बेटी राजस्थान सरकार में मंत्री, विधायक एवं संसदीय सचिव रही हैं जाहिदा खान और चौधरी तैयब हुसैन के पुत्र चौधरी जाकिर हुसैन हरियाणा में कई बार विधायक रहे हैं।
चौधरी फजल हुसैन तिजारा से चुनाव लड़ते रहे हैं और वर्तमान में अलवर लोकसभा सीट से बसपा प्रत्याशी हैं फजल हुसैन। ये जिनको आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, ये है डॉक्टर आयशा बानो, जो चौधरी तैयब हुसैन साहब की साहबजादी हैं और राजा शहीद हसन खां मेवाती मेडिकल कॉलेज में गायनोलॉजिस्ट है, असिस्टेंट प्रोफेसर है। और ये है Shaheed Hasan Khan Mewati government medical college Nuh, Nalhar Nuh का कैंपस, जो आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं। और अंत में नलहड़ नूह की ऐतिहासिक मेडिकल कॉलेज के बारे में भी एक मिनट बात कर लेते हैं। डॉक्टर आयशा के लिए जब इस कॉलेज तक पहुँचे ही हैं तो कॉलेज की भी बात करते हैं और यहाँ के स्थानीय कार्यकर्ता से बात करते हैं कि इसका नाम क्या है, क्या होना चाहिए और किस तरह का इसका कैंपस है। आइए दिखाते हैं, मेन गेट का आपको भ्रमण करवाते हैं। ये नूह है, हरियाणा का नूह कस्बा है और इसमें नल्हड़ इलाका है। उसमें ये है मस्जिद मस्जिद अजीम और इसके ठीक सामने है Shaheed Hasan Khan Mewati government medical college.
राजा है हमारे हुए राजा हसन का
राजा बोर्ड पे तो नहीं लिखा, लेकिन ये है राजा हसन खां मेवाती मेडिकल कॉलेज।
इसके हमारी मांग है
और कल राजा हसन खां मेवाती के बलिदान दिवस पर मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर का भी एक कार्यक्रम था, जिसमें एक प्रतिमा का अनावरण उन्होंने इस इलाके में किया था, बड़कली में किया था, वो कार्यक्रम हुआ था।
बड़कली पे किया।
क्या डिमांड बता रहे थे आप अभी?
सर हमारी डिमांड
ये रजा मोहम्मद हैं और नूह के निकट ही सलम्बा गांव के रहने वाले हैं।
सलम्बा गाँव के
जी।
ये जो आप देख रहे हो ये मेडिकल कॉलेज, इसमें शहीद हसन खां मेवाती, हम राजा, ये राजा थे, राजा शहीद हसन खां मेवाती मेडिकल कॉलेज होना चाहिए।
हाँ हाँ।
हमारी मांग पुरानी है जो हम चाह रहे हैं। और
पोस्टर में, बैनर में तो सब जगह उन्होंने लिखा है, लेकिन इसमें Shaheed Hasan Khan Mewati government medical college राजा नाम और ऐड होना चाहिए। ये इलाके के लोगों की मांग पहले से रही है।
ये राजा राजा हसन खां मेवाती वही हैं जो राणा सांगा के साथ मिलके बाबर से खानुआ के मैदान में।
बहुत ऐतिहासिक शख्सियत हैं। राणा सांगा का साथ दिया था और बाबर का साथ नहीं दिया था। हसन खां मेवाती ने इतिहास के पन्नों में उनका नाम सुनहरे अल्फाज में दर्ज है। शहीद राजा हसन खां मेवाती महान मेवाती सरदार बहादुर नाहर की छठी पीढ़ी में मेवात का सातवां शासक था। अलवर उसकी राजधानी थी तथा अलवर से लेकर दिल्ली की सराय लाट तक उसके राज्य की सीमाएं फैली हुई थी। दिल्ली के तत्कालीन सुल्तान इब्राहिम लोदी के साथ उसके मधुर संबंध थे। उन्हें दिल्ली दरबार में कुर्सी अता की गई थी और उन्हें दिल्ली का कोतवाल नियुक्त किया गया था। 21 अप्रैल 1926 को पानीपत के पहले युद्ध में राजा हसन खां मेवाती ने बाबर के खिलाफ इब्राहिम लोदी का साथ दिया था। इस युद्ध में उसका बेटा ताहिर खां बाबर द्वारा गिरफ्तार कर लिया गया था तथा उसका पिता अलावल खां अपने खेमे में मृत पाए गए थे।
15 मार्च 1927 को खानवा, बयाना राजस्थान के मैदान में बाबर और महाराणा सांगा के बीच भयंकर युद्ध हुआ। इस युद्ध में हसन खां मेवाती ने अपने धर्म भाई बाबर को छोड़ अपने वतन भाई महाराणा सांगा का साथ दिया था। महाराणा सांगा के घायल हो जाने के पश्चात राजा हसन खां मेवाती ने भारतीय सेना की कमान संभाली और बाबर की तोपों और तीरों का सामना करते हुए अपने बारह हजार वीर मेवाती घुड़सवारों के साथ शहादत का जाम पिया और सदा के लिए अमर हो गए। तो ये थे राजा हसन खां मेवाती, जिनके नाम से नूह मेवात में नलहड़ में शहीद राजा हसन खां मेवाती गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज संचालित किया जा रहा है। बहरहाल बोलता राजस्थान के इस बुलेटिन में इतना ही। आप देखते रहिए बोलता राजस्थान। हमारे साथ जुड़ने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
देश का पहला अनूठा गुरुकुल, जहां पर है सभी तरह के शिक्षण सुविधाओं के साथ साथ घर जैसा माहौल।
स्वामी केशवानंद शिक्षण संस्थान समूह, जहां है school plus hostel plus coaching plus sports academy, यानी कि आपके बच्चे के सर्वांगीण विकास का पूरा इंतजाम।
For admission call और visit N H fifty two Sikar Rajasthan.